कुछ ना कहने से भी छिन जाता है एजाज सुकून, जुल्म सहने से भी जालिम की मदद होती है। नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak। आप लगातार तस्वीरें तो सोशल मीडिया पे देख ही रहे होंगे कि किस तरीके से भगवा पहने लोग बार बार गुंडागर्दी कर रहे हैं, बर्बरता कर रहे हैं और समाज में माहौल को किस तरीके से बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सोचिए, जब मस्जिद के आगे ही डीजे बजाना हो, तालियां बजानी हो, नाचना हो, तो कोई रोकने आए तो दंगा करो, हिंदू खतरे में, इस तरीके से छाती पीटने लगो। सोचिए, वरिष्ठ पत्रकार विनोद कापरी ने कहा है, जब आप सबको मस्जिद के बाहर ही डीजे बजाना है, मस्जिद के बाहर ही जाकर हुड़दंगबाजी करनी है, तो इतना बड़ा भव्य मंदिर बनाने का क्या फायदा। लगातार मोदी सरकार पे तंज करते हुए और जिस तरीके से भगवा पहने गुंडे आतंक फैला रहे हैं, इस पर निशाना साधते हुए कहा है कि मस्जिद के बाहर जाकर जब इनको तमाशा ही करना है, गुंडागर्दी ही करनी है, तो ऐसे लोगों को मंदिर जाने ही क्यों दिया जाए, मंदिर बनाकर ही क्यों दिया जाए। अनुराग ओझा लगातार सरकार से सवाल कर रहे हैं कि कह रहे हैं जो राम को लाए थे, क्या वो विजय माल्या को ला सकते हैं, वो नीरव मोदी को ला सकते हैं, वो मेहुल चौकसी को ला सकते हैं, जो तमाम पूंजीपति लोग भारत की बैंकों से कर्जा लेकर भारत के नागरिकों को कर्जे में डुबाकर हजारों रुपए, करोड़ों रुपए यहां से लेकर विदेश शिफ्ट हो गए हैं। मोदी सरकार क्या उनको भारत लाने का काम करेगी? क्योंकि जो राम को ला सकता है वो ऐसे अपराधियों को भी ला सकता है जो इस देश का पैसा लेकर विदेश फरार हो चुके हैं। क्योंकि देश के प्रधानमंत्री चौदह में आने से पहले ही कह चुके हैं मंचों से कि हम काला धन लेकर आएंगे, तो काला धन के साथ साथ क्या वो इस तरीके के मुद्दों पर भी जरा सीरियस तरीके से सोचेंगे कि विजय माल्या, मेहुल चौकसी, ललित मोदी और नीरव मोदी को कब लाने के लिए मोदी सरकार प्रयास कर रही है। बुलडोजर पराए घर जाता है तो हम तालियां बजाते हैं, अपने घर आता है तो आंसू आ जाते हैं। ये वीडियो मुंबई की एयर इंडिया कॉलोनी का है, जहां अडानी के माल के लिए बुलडोजर पहुंचे हैं। इतना होने के बाद भी मैं दावे से कह सकता हूं कि अगली बार फिर मोदी को ही वोट देंगे। आपको विश्वास ना हो तो चुनाव के बाद इनसे पूछ लेना। भारत का मिडिल क्लास गुलाम हो चुका है और गुलामों का ना कोई दर्द समझता है, ना ही कोई आवाज सुनता है। सोचिए, मुंबई की एयर इंडिया कॉलोनी में किस तरीके से बुलडोजर के जरिए वहां की इमारतों को गिराया जा रहा है। क्योंकि बुलडोजर जब दूसरे के घर पर चलता है, दूसरे की कॉलोनियों पर चलता है, दूसरे समुदाय के लोगों के घरों पर चलता है, तो हम तालियां बजाते हैं, हम खुशी से फूले नहीं समाते। लेकिन जब अपनी बारी आती है तो कैसे इनका कलेजा फटा जा रहा है और कैसे ये एयर इंडिया के लोग जो हैं वो आंसू बहाने का काम कर रहे हैं। सोचिए, जो आग लगा रहे हैं हम धर्म की आड़ में, उसकी चिंगारियां तो हमारे घर तक भी आएंगी, हमारे घर में भी जो शांति है वो भी भंग होगी, क्योंकि आग को अगर जल्द से जल्द नहीं रोका गया तो इसमें आज हमारी बारी है तो कल आपकी भी बारी आ सकती है। लेकिन सोचिए, टीवी चैनल लगातार धर्म की आड़ में किस तरीके से अपनी मनुमानसिकता को इस देश की तमाम देश लोगों पर थोपने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि उनके जो जरूरी मुद्दे हैं, रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार जैसे गंभीर मुद्दों पे सरकार से सवाल ना किया जा सके, सरकार की नीतियों पर बात ना की जा सके, सरकार के मैनिफेस्टो जो चुनाव के दौरान जारी होते हैं उस पर बात ना की जा सके। इसीलिए देश में टीवी चैनल्स का इस्तेमाल कर कर सरकारें मुद्दों को भटकाने की कोशिश करती हैं। कैसे भगवाकरण करने वाले गुंडों को भी जस्टिफाई कर रहे हैं टीवी चैनल, अखबार। लेकिन इसके साथ साथ जाट नेता और सपा प्रवक्ता राजकुमार भाटी भी कम नहीं है, वो लगातार लोकतंत्र और संविधान की बात कर रहे हैं और उन्होंने खुले टीवी चैनल्स पे मनुवादियों को हड़काकर ये बता दिया है कि संविधान अभी भी सुरक्षित हाथों में है, संविधान अभी भी डेमोक्रेसी को बचाए रखा है इस देश में। अगर कोई ये सोचता है कि भगवा पट्टा पहनकर धर्म के नाम पर कुछ भी अपराध कर लेगा तो वे देश का और कानून का, संविधान का मुखदर्शक बनकर देखता रहे, ये उसकी गलतफहमी है, क्योंकि भगवा पट्टा तो बिल्किस बानो के बलात्कारी ने भी पहन रखा था। राजकुमार भाटी ने लगातार संविधान विरोधियों को एक जवाब दिया है, करारा जवाब देते हुए कहा है कि क्या भगवा पहने जो बिल्किस बानो के रेप आरोपी थे, क्या वो भगवा पहनकर भी अगर उनकी गिनती संस्कारी लोगों में होती है तो ऐसे भगवा पट्टों को पहनकर न जाने कितने क्रिमिनल हमारे आसपास समाज में और देश के राष्ट्रीय सौहार्द को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उज्जैन में माल मालडोन इलाके में सरदार भाई पटेल की मूर्ति पर ट्रैक्टर चढ़ाकर रोड और पत्थर मारकर मूर्ति को तोड़ दिया, दो पक्षों में लड़ाई हुई। किस तरीके से तमाम सोशल मीडिया पे आप जातिवादी मनुवादी लोगों को आप देखेंगे तो उज्जैन की खबर को कैसे तोड़ मरोड़ कर आपके सामने जारी किया जा रहा है कि दलितों की लड़ाई हो रही है, जिन्होंने सरदार की मूर्ति को गिरा दिया, जबकि जय श्री राम के नारों के साथ सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति को गिराया जा रहा है। तो इन लोगों की जांच होनी चाहिए कि राम की आड़ में इस देश में गुंडागर्दी करने वाले कौन है, राम की आड़ में बर्बरता करने वाले कौन लोग हैं, राम की आड़ में महिलाओं के साथ बदसलूकी करने वाले कौन है, राम की आड़ में चाहे पुलिस चौकी से लेकर हो, चाहे मुंबई का मीरा रोड हो, तमाम तरीके की अश्लील गानों पर नाचने वाले कौन लोग हैं और बाइक पे हुड़दंगबाजी करने वाले कौन लोग हैं, तलवारों को लहराते हुए विशेष जाति के लोग, विशेष समुदाय के लोगों को डरा धमका कर जय जबरन जय श्री राम बुलवाने वाले कौन लोग हैं? क्या राम ने यही सपना देखा था? क्या राम का राम राज्य यही है कि आप राम के नाम पे पूरे साम्राज्य में आतंक फैला दो, भगवा पहनकर किस तरीके से लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, लोगों के साथ बदसलूकी की जा रही है, लोगों के ऊपर बर्बरता की जा रही है। ये बेहद ज़्यादा शर्मनाक है इस देश के लिए, इस देश के लोकतंत्र के लिए, इस देश की डेमोक्रेसी के लिए। मीरा रोड के शीतल नागा इलाके में एक भीड़ ने कथित तौर पर एक मुसलमान के दो लाख रुपए की नकदी लूटी और कुर्ता पजामा पहने मुस्लिम युवक की दुकान में तोड़फोड़ कर दी। सोचिए, लगातार मुंबई के मीरा रोड से ऐसी खबरें आ रही हैं, चाहे लखनऊ का हजरतगंज इलाका हो। सोचिए, योगी आदित्यनाथ के आवास से दो किलोमीटर की दूरी पर माँ का डैश डैश करके गाने, अश्लील गाने बजाकर नाचा जा रहा था, क्योंकि उन्होंने भगवा पहना था और उनको ना योगी आदित्यनाथ रोक सकते हैं ना ही केंद्र सरकार, क्योंकि वो धर्म के रक्षक बनकर सड़कों पर आकर कुछ भी गुंडागर्दी कर सकते हैं। सोचिए, मीरा रोड पर एक मुसलमान समुदाय के व्यक्ति के दो लाख रुपए हड़प लिए और उन्होंने कुर्ता पजामा पहना था, तो किस तरीके से उनके साथ बर्बरता की गई। जब देश में पूर्ण बहुमत वाली सरकार होती है, स्थिर सरकार होती है, तो देश बड़े-बड़े फैसले लेता है, दर्शकों से लटकी हुई समस्याओं को सुलझा कर आगे बढ़ता है। पीएम श्री नरेंद्र मोदी से सुनिए उनकी बहुमत की सरकार के फायदे। सोचिए, आज मतदाता दिवस है, किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री ऑनलाइन नमो नव मतदाता सम्मेलन कर रहे हैं। वर्चुअल सम्मेलन में वो लगातार बहुमत वाली सरकार के फायदे गिनवा रहे हैं। हालांकि वो ये पहली बार नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आता है वो अपने चुनावी मैनिफेस्टो में कुछ और बातें करते हैं और जबकि हालात कुछ और होते हैं कि किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री आज राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर वो देश को संबोधित कर रहे हैं और इस सम्मेलन को भी आगे बढ़ाते हुए लिखते हैं वो अपनी बात में कि उन्होंने एक्स पे कहा कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर शुभकामनाएं, एक अवतार जो हमारे जीवंत लोकतंत्र का जश्न मनाता है और लोगों को मतदाता के रूप में पंजीकृत होने के लिए प्रोत्साहित करता है। यदि उन्हें पहले से ही पंजीकृत नहीं कराया तो वो जाकर करा लें। अब उनसे पूछा जाए कि भैया आपका जो कार्य करने वाले लोगों की जो प्रणाली है वो इतना लेजी है कि कई बार तो लोगों की वोटर लिस्ट से ही नाम गायब रहते हैं। किसी का वोटर लिस्ट ही चेंज रहता है, किसी का बूथ के ज़रिए नाम चेंज हो जाता है, किसी का सरनेम चेंज होता है। तो ये है हमारे देश की व्यवस्था कि किस तरीके से मतदाता लिस्ट से भी देश के नागरिकों का नाम तक नहीं छापा जाता, उनका नाम वहां से भी गायब कर दिया जाता है। नमो मतदाता सम्मेलन के दौरान युवा मतदाताओं से बातचीत करते हुए देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि आप सभी अब लोकतंत्र प्रणाली का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुके हैं, क्योंकि आपका नाम मतदाता सूची में दर्ज हो गया। आप सभी का नाम एक समय में मतदाता सूची में दर्ज हो गया है। जब देश अपने अमृत काल से गुजर रहा है तो आप सभी दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित भारत निर्माण की जिम्मेदारी है। आप सभी के पास यह तय करने का एक शानदार अवसर है कि आप विकसित भारत में अपना नाम स्वर्ण अक्षरों में कैसे अंकित करा सकते हैं। हमारी गति, दिशा, दृष्टिकोण आप सभी द्वारा तय किया जाएगा। और पीएम मोदी ने कहा मतदान मतदान इसका एक बहुत ही बड़ा माध्यम है। वो जानते हैं बहुमत वाली सरकार का फायदा गिनाते हुए उन्होंने देश के देशवासियों से अपील की कि सभी को वोट देना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दो हज़ार सैंतालीस में इस देश को विकसित देश बनाने वाला देश का प्रधानमंत्री और सपना देखने वाले हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी के सपने को साकार बनाना है तो आप देश की डेमोक्रेसी में बढ़ चढ़कर हिस्सा लीजिए और अपने वोट का सही सरकार चुनने में इस्तेमाल कीजिए। लेकिन कहीं ना कहीं देश के प्रधानमंत्री भूल गए हैं कि जो लोग इजराइल जा रहे हैं रोजगार के लिए, जो लोग अपने ही देश में बेरोजगारी से परेशान हैं, जो लोग कह रहे हैं कि भूखे मरने से अच्छा है कि हम इजराइल जाकर पैसा कमाएं, ऐसे लोग क्या इस देश के नागरिक नहीं हैं? क्या उन्होंने आपकी सरकार बनाने में आपको वोट नहीं दिया? क्या जो देश पर भगवा पहने लोग धर्म के रक्षक बनकर गुंडागर्दी कर रहे हैं, जो लगातार जेल की सलाखों के पीछे जा रहे हैं, बहुसंख्यक लोग S T S C minority की आप बात करते हैं, उन्हीं के बच्चों के हाथ में डंडा और झंडा बनाकर आपने अपराधी बना दिया है, क्योंकि उनको धर्म की अफीम चटा दी है। क्या वो देश के नागरिक नहीं है? आप वोट तो डेमोक्रेसी की बात कहकर मांगते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है? चौदह के चुनाव के बाद हालात देश के क्या हो गए? कहा था काला धन लाएंगे, ना काला धन आया, ना काला धन ले जाने वाले आए। किस तरीके से जो राम को ला सकते हैं, क्या वो भ्रष्टाचारियों को भी ला सकते हैं? चौदह के बाद उन्नीस में भी उन्होंने अपनी सरकार बनाई और कैसे उन्होंने तमाम तरीके के चुनावी जुमले छोड़े। हालांकि अमित शाह खुद कह चुके हैं कि हम सिर्फ चुनावी वादे करते हैं। एक तरफ तो उनका चुनावी वादा और वादों की ज़रा उनका खोखला अंदाज हमें देखने के लिए मिलता है। और चौबीस का चुनाव नज़दीक है तो वो तमाम जो धार्मिक समर्थक हैं उनको वो मंदिर बनाकर वोट बैंक की राजनीति करना चाह रहे हैं, और जो सोशल जस्टिस के हितैषी हैं तो वो जय मान्यवर जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देकर पिछड़े समाज का वोट बैंक लूटना चाहते हैं। तो अब आपको तय करना है कि आपके लिए कौन सी सरकार सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जो आपको मंदिर बनाकर दे, जो आपके बच्चे के हाथ में डंडा और झंडा दे, आपके बच्चे को धार्मिक हिंसा के लिए प्रेरित करे, या आपके बच्चे के लिए कॉलेज, यूनिवर्सिटी, शिक्षा, रोजगार, आपके आने वाली पीढ़ियों के लिए अच्छा रोजगार, ताकि आने वाले भविष्य को इस देश को छोड़कर ऐसे देश में ना जाना पड़े जहाँ पे युद्ध छिड़ा हुआ है, जहाँ पर मौत की मौत की लड़ाई हो रही है, जहाँ पे मौत का तांडव खेला जा रहा है, जो इजराइल फिलिस्तीन जैसे मासूम देश को भी बर्बाद कर सकता है। तो उसकी क्या गारंटी है कि ऐसे भारतीयों की जान सुरक्षित रहेगी? ऐसे भारत के जो नागरिक है जो रोजगार के लिए इजराइल जाना चाहते हैं, क्या सरकार उनकी जान का जिम्मा लेगी? क्या सरकार उनके परिवार की सुरक्षा का जिम्मा लेगी? ये गंभीरता का विषय है। वोट, डेमोक्रेसी, संविधान, इन सबको जितनी आसानी से सरकारें बोल देती हैं, क्या उतनी गंभीरता से वाकई में उसके लिए काम करती हैं? ये दबाव हम सबका है, आपका है, हमारा है, इस देश की तमाम आवाम का है कि सरकार को, जबकि बहुमत से नहीं, बहु मतों के आधार पर प्रेशर के साथ काम करना चाहिए ये तो, लेकिन अपनी गारंटी के साथ वो अपनी खूबियां गिनवा रहे हैं। मोदी सरकार की खूबियां नहीं, कमियां गिनवाइए। कमियों पर बात कीजिए कि आप दो बार सरकार बना चुके हैं, तीसरी बार आप देश के प्रधानमंत्री बनने की संभावना जता रहे हैं। जनता का कितना विकास हुआ, शिक्षा का कितना विकास हुआ, महिलाओं की सुरक्षा का कितना विकास हुआ। ये खबर में कोई मिर्च मसाला नहीं है, लेकिन आपके हितों के लिए हम लगातार बोलते रहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं इस देश का चौथा पिलर कहे जाने वाला मीडिया संस्थान भी निजीकरण हाथों में बिक चुका है। कलम की ताकत भी कमज़ोर होती जा रही है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।